साचा करता हूँ आप सभी स्वस्त और मस्त होंगे आज की इस वीडियो में हम सेखने वाले हैं अल्टर साउंड रिपोर्ट को कैसे देखने चाहिए वह भी प्रेग्नेंस अल्टर साउंड को आसागरूमा के आपके सारे कुशन उंसर के जवाब इस वीडियो में मिल जाएंगे और हम सीखने वाले हैं एंटे इंप्लेंटिड क्या होता है ग्रेट टू मैचुलिटी क्या होती है सिफेलिक और विच प्रेजेंटिशन क्या होता है हार्ट्रेट कितनी होना चाहिए एमनेटिक फ्लूड कम है या जादा है बच्चे की गरदन में कोई लूप यानि कोई उसका जो अमलेकल कॉर्ड है उसने अंटा तो नहीं लगाया है या फिल इसमें सीखेंगे बच्चे का movement है या नहीं है बच्चे का head circumstances कितना है BPT कितनी है EC यानि abnois circumstances कितना है और FL यानि femur length कितनी है और सम्भावित तेथी क्या है delivery की इस वीडियो में हम सीखेंगे और वच्चे का बजन कितना है या फिल कोई abnormality यानि इस ultrasound के अंदर कोई परिशानी अगर आती है तो आपको किस तरह से देखना है तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अच्छे से समझने के लिए प्लीज प्लीज लाश्ट तक जरूर देखें और कुछ आपका कोई तो इस तो सिमिलर वर्ड है कोई दिक्कत बाद नहीं आपको कन्फिजन हो रहा है मैं भी यहां पर जैस्टेशनल ही बोल देता हूं ठीकि कि दो प्रेजन्टेशन मुझ्ष कॉमन होती है एक सिफलिक होता है रिज़स प्रजेंटेशन थोड़ी से एवनॉर्मल होते हैं उसमे अल्टरसोंड में आता है वो नॉर्मल प्रेजेंटिशन होता है कोई घपडाने की बात नहीं होती है जैस्टेशनल की अगर हम बात करें तो यह आपका टाइम होता है प्रेगनेंसी का कितने हपते चल रहे हैं यह एक डिसाइट करता है अल्टरसोनोग्राफी के अनुसार या प्रेगनेंन के वाल है आगे की तरफ की तो आपका जो प्लेशन्टा है वह इसी वाल पर चिपका हुआ है ठीक है यह होता है एंटिर इंप्लांटिर हीमोजीनिस नॉर्मल इन थिकनेस अगर हम बात करें ग्रेड्ट टू मैचूरेटी शीन की तो ग्रेड्टू मेचूरेट मतलब होता है जब की यह नीचे नीचे है जिब की ये digital तब होता है जिब 30 फोर जो जीम कैनंट है उनका निकल जाताए ठीट फोर से ज्दाव होता है यह ग्पशरीट आने के चंद से rendre ज्यादा होते हैं जब मैट्यानिका करें जरूर्दMr . थोड़ा सा पेट में दर्द बगेरा रह सकता है ऐसी महिलाओं को तो टेंशन वाले कोई दिख्कत नहीं है लेकिन फिर भी एक वर डॉक्टर से मिलने इसके बाद हम बात करते हैं एमनोटिक फ्लूड आपके बच्चे के प्रोटेक्शन के लिए कामाता है बच्चे को कार्डियक के बात करें तो यहां पर 157 BPM बच्चे का हांट कितने बार धड़क रहा है वहां देखते हैं जिदमिक कार्डियक एक्टिविटी 157 बार एक मिनीट में बच्चे का दिल जो है वह धड़क रहा है यानि कि नॉर्मल है अगर 180 से उपर जाता है तो प्रॉब्लम क नहीं कर रहा है इसका मतलब है और नहीं कर रहा है तो पुछ ना को प्रॉब्लम हो सकती है उल्म एराउंड नेक यानि जो गर्दन है बच्ची की उसके चारो तरफ जो प्लेशेंटा जो कॉल होता है उसने एक अंटा लगा लिया है बस सिंपल तो आपको घबराने की जुरूद नहीं है अगर यहां पर दो लूप होती है तो दिक्कत होती है तो आपको अभी कोई जुरूद नहीं लेकिन फिर भी एक पर डॉक्तर से जरूर मिलेना चाहिए अगर कोई कॉप्लेकेशन बनता है तो अब यहां पर लिखाओ नो अब्डूमिनल वाल थिकनेश अनोमली में नॉट नेसिसरी वी डिटेक्टेड अट एब्री एग्जामिशन टिकेट डेटेल फेटल एको नॉट इंक्लूड इन्क्लूड इनका कहनी का मतलब सिंपल यह है कि कुछ ऐसी परिशानिया कुछ ऐसी डिफिकल्टीज आ सकती है जैसे बच्चे की पोजिशन में, अम्नोटिक फ्लूड में, वाल्यूम में, फेटल मूवमेंट में, अब्डूमिनल वाल थिकनेश में अगर कोई टेक्निकल फॉल्ट आजा है जैसे कि कोई मसीन में टेक्निकल फॉल्ट आजा है तो हो सकता है कि यह सारी चीज़े नहीं द देखने को नहीं मिली है लेकिन एक परसंट जीरू परसंट चांस होता है कि कोई टेक्निकल फॉल्ट की बज़र से वो नहीं दिखा हो ऐसा हो सकता है ज़रूरी नहीं कि होई ठीक है क्योंकि जो एक्जामिनेशन करते हैं जो मसीन होते हैं वो सही तरीकी से चेक कर ली जाती है और समय समय पर उनकी सर्विसेज बगएर सब कुछ होता है इसलिए टेक्निकल फॉल्ट आने के चांस कम होते हैं लेकिन कई बार आभी जाते हैं अब हम बात करते हैं बीपीडी की बीपीडी यानि बायप्राइटर डायमीटर तो यहां पर इस बच्ची का बायप्राइटर क्या है और कितना होना चाहिए अगर यह 200 से नीचे आता है तो कम है बच्चे में दिक्कत होगी और अगर यह 300 से उपर जाता है तो थोड़ा सा बड़ा हुआ है ज्यादा है तब भी प्रब्लम हो सकती है अब हम बात करते हैं एसी के बारे में एसी यानि एप्डूमिनल सरक अगर यह 300 से उपर जाता है या फिर कम की बात करें तो यह 200 से नीचे आता है तो थोड़ी से प्रब्लम हो सकती है याद रखें यहां पर हम 28 वीक की बात कर रहे हैं ऐसा नहों कि आप कोई कम वीक्स का अल्टर सोनोग्राफिय देख रहे हो जैसे 14 वीक्स का देख रहे हो य यहां पर कई लोग से बोलते हैं फीटेस लेंग्द फीटेस लेंग्द नहीं होता यह यह उता है ऑसके लेंट्थ कितनी है इसलिए प्रब्लम होती है क्योंकि जितना ओपर जाएगा इसका मतलब है उसकी साइज बड़ी है और जितना नीचे आएगा यानि उसकी साइज कम है तो यहां पर हमने साथ चारों के बारे में समझ लिया है BPD, HC, AC and FL के बारे में अब हम बात करते हैं impression में अगर कोई problem ultrasonography में आती है तो यहां पर आपको दी जाती है यहां पर इंप्रेशन में सिंगल लाइफ फीटर्स विद जैस्टेशनल एज 28 वीक 5 दे यानि 28 वीक का यह अल्टर सोनोग्राफी है और यहां पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है देखिए जेस्टेशनल में आपको वताया प्रेगनेंसी टायम पूरा होता है तो यहां पर कहते हैं जे मतलब यह होता है जो बच्चे का वजन है वो कितना है एस्टीमिटेड है 1244 माइनस पिलस 181 ग्रेम्स यानि की 1244 तो है और इसमें माइनस पिलस हमने कर दिया है 181 ग्राम्स तो इसमें इतना कम यह ज्यादा हो सकता है और आपको द्याना होगा एश्टिमेंटेड डिलेवरी डेट है 5-6-2022 एक्तिमेंटेड डिलेवरी डेट है जो संबावित डिलिवरी डेट है वह 56220 है तो आज हमने समझ लिया है इस अल्टरसोनोग्राफिय में नॉर्मल अल्टरसोनोग्राफिय आपको कैसे रीड करनी है कैसे समझना है कोई प्रॉब्लम अगर आती है तो आपको कैसे पढ़ना है I hope यह वीडियो आपको अच्छे त सेक्शन में जरूर बता है मैं आपको आंसर देने की पूरी कोसिस करूंगा सो गाइस पर मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं करके तब तक के लिए बाबाए टेक क्यार थेंक्यू फो वाचिंग